हेलो फ्रेंड्स, मैं निखिल कुमार बेदरे एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel C G P S C e-pathshala में। C G P S C e-pathshala में आज का हमारा टॉपिक है आर्थिक सर्वेक्षण। आर्थिक सर्वेक्षण के आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण आंकड़े, सरकार द्वारा चलाई जा रही कुछ योजनाएं, कुछ नई नीतियां तथा प्रमुख पर्यटन स्थल जिसका जिक्र इस बार के आर्थिक सर्वेक्षण में किया गया है। साथ ही साथ हम यह भी देखेंगे कि इस बताए गए टॉपिक में किस तरह के प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं और किस तरह के प्रश्न आगे बनने की संभावनाएं हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले नंबर पर आता है आपका लिंगानुपात। लिंगानुपात होता क्या है? प्रति हजार लड़कों के अनुपात में लड़कियों की संख्या लिंगानुपात कहलाती है। छत्तीसगढ़ का लिंगानुपात नौ सौ इक्यानवे नाइन नाइन वन है, ये आप सभी को पता है। इस नौ सौ इक्यानवे लिंगानुपात के साथ छत्तीसगढ़ भारत में पांचवें स्थान पर है। लेकिन ये पांचवा स्थान छत्तीसगढ़ का है कैसे, इस पर ध्यान दीजिएगा। उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश, मतलब ओवरऑल पैंतीस के रैंकिंग पे छत्तीसगढ़ पांचवें स्थान पर है। लेकिन यदि हम केवल राज्यों में अगर छत्तीसगढ़ के स्थान की बात करें तो छत्तीसगढ़ चौथे स्थान पर है। तो जो शुरू में पांच है उस पर देखिए, पहले नंबर पर है आपका केरल, दूसरे पे है पांडिचेरी जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, तीसरे नंबर पर है तमिलनाडु, चौथे पे आंध्र प्रदेश और पांचवें नंबर पर है आपका छत्तीसगढ़। ठीक है, यदि हम पांडिचेरी को हटा दें तो छत्तीसगढ़ का स्थान आपके चौथे स्थान पर आ जाएगा। एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन और बनता है इस पे कि जो केरल और पांडिचेरी है ये ऐसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी लिंगानुपात एक हज़ार से अधिक है, तो ये भी प्रश्न एक बन सकता है। दूसरा प्रश्न, छत्तीसगढ़ का लिंगानुपात है आपका नौ सौ इक्यानवे, भारत का लिंगानुपात है नौ सौ तिरालीस। तो छत्तीसगढ़ का लिंगानुपात भारत के लिंगानुपात से कितना अधिक है? कुछ नहीं, बस नौ नौ एक से नौ चार तीन मीन्स नौ सौ इक्यानवे से नौ सौ तिरालीस को माइनस कर दीजिए, आपको मिल जाएगा अड़तालीस। ठीक है, छत्तीसगढ़ का लिंगानुपात भारत के लिंगानुपात से अड़तालीस अधिक है। एक और, अनुसूचित जनजाति, लास्ट टाइम पी एस सी का सॉरी व्यापम का एक प्रश्न आया था जिसमें उसने स्पेसिफाइड करके पूछा था कि छत्तीसगढ़ में अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात कितना है। ठीक है, अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात उसने पूछा था। अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात है आपका वन जीरो टू जीरो, एक हजार बीस। ठीक है, जब ये स्पेसिफाइड करके अनुसूचित जनजाति का पूछ रहा है तो इस तरीके से अदर और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। छत्तीसगढ़ के शहरी क्षेत्र का लिंगानुपात, छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्र का लिंगानुपात, छत्तीसगढ़ के अनुसूचित जाति का लिंगानुपात, अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात। तो इन आंकड़ों पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ के शहरी क्षेत्र का लिंगानुपात है आपका एक हज़ार एक, वन डबल जीरो वन। उसी तरीके से ग्रामीण क्षेत्र का लिंगानुपात है नौ सौ छप्पन, नाइन फाइव सिक्स। अनुसूचित जाति का लिंगानुपात है आपका नौ सौ चौरानवे, नाइन नाइन फोर और अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात है आपका वन जीरो टू जीरो, एक हज़ार बीस। ये चारों अपने आप में एक क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, अगला आता है आपका विद्युतीकरण के ऊपर। इसमें दो आंकड़े हैं, दोनों आंकड़ों पे ध्यान दीजिएगा। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार छत्तीसगढ़ में ग्रामों की संख्या उन्नीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ है। ठीक है, छत्तीसगढ़ में ग्रामों की संख्या वर्ष दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार उन्नीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ है। इस उन्नीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ ग्रामों में से वित्तीय वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह के अंत तक उन्नीस हज़ार दो सौ पच्चीस ग्रामों को विद्युतीकृत किया जा चुका है। ठीक है, विद्युतीकरण स्तर, छत्तीसगढ़ का विद्युतीकरण स्तर अभी वर्तमान में अट्ठानवे पॉइंट दो पाँच परसेंट अंठानवे दशमलव दो पाँच परसेंट है। मतलब छत्तीसगढ़ की जितनी भी आबादी है उसमें से अंठानवे दशमलव दो पाँच प्रतिशत जो आबादी है वो विद्युतीकृत की जा चुकी है। ठीक है, ये सारे आंकड़े महत्वपूर्ण हैं, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला आता है राज्य में मृत्यु दर। इस मृत्यु दर के ऊपर काफ़ी मतलब आर्थिक सर्वेक्षण में भी काफ़ी डाटा दिए हुए हैं और कुछ डाटा अभी हाल ही में अपडेट हुए हैं, तो मैं आपको दोनों डाटा बताऊंगा, दोनों को ध्यान से सुनिएगा। शिशु मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर होता क्या है? प्रति हजार जीवित जन्म शिशुओं में मृत शिशुओं की संख्या शिशु मृत्यु दर के अंतर्गत आती है। ठीक है, इसमें जीरो से एक एक साल तक के बच्चों के जो है उसे काउंट किया जाता है। वर्ष दो हज़ार में, मतलब जब छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ था तो उस समय शिशु मृत्यु दर सतहत्तर प्रति हजार थी, लेकिन वर्तमान में शिशु मृत्यु दर उनचालीस प्रति हजार है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, शिशु मृत्यु दर प्रति हजार में काउंट किया जाता है। ठीक है, और ये आंकड़ा है आपका वर्ष दो हज़ार सोलह तक। दो हज़ार सोलह के बाद से अभी तक कोई भी नई रिपोर्ट आई नहीं है, तो अभी आप इसी इसे ही मान के चलिए। और आर्थिक सर्वेक्षण में भी यही दिया गया है कि छत्तीसगढ़ में शिशु मृत्यु दर उनचालीस प्रति हजार है। ठीक है, अब आता है आपका मातृत्व मृत्यु दर। प्रति लाख माताओं में, सॉरी प्रसव के दौरान प्रति लाख माताओं में मृत माताओं की संख्या मातृत्व मृत्यु दर में काउंट होती है। ठीक है, आर्थिक सर्वेक्षण में जो मातृत्व मृत्यु दर दिया गया है वो है आपका दो सौ इक्कीस प्रति लाख, दो सौ इक्कीस प्रति लाख। लेकिन अभी हाल ही में जुलाई दो हज़ार अठारह में एक रिपोर्ट जारी हुई जो थी केंद्र सरकार की agency sample registration system agency, इसने हाल ही में छत्तीसगढ़ के मातृत्व मृत्यु दर में जो सुधार का एक रिपोर्ट जारी किया, जिसमें वर्तमान में छत्तीसगढ़ में जो मातृत्व मृत्यु दर है वो है आपका एक सौ तिहत्तर, एक सौ तिहत्तर प्रति लाख। मातृत्व मृत्यु दर प्रति लाख में काउंट होता है, एक सौ तिहत्तर प्रति लाख, जिसे हाल ही में केंद्र सरकार की सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम एजेंसी ने जारी किया था। तो ये डाटा अभी अपडेट हुआ है। जो दो सौ इक्कीस प्रति लाख वाला जो डाटा है, जो कि आर्थिक सर्वेक्षण में आपको कई जगह देखने मिलेगा, वो दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार तेरह तक के डाटा को काउंट करके दिया गया है। जबकि ये जो डाटा है ये दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार सोलह तक का डाटा है और इसे हाल ही में अभी जून जुलाई दो हज़ार अठारह में इसे आ, केंद्र सरकार द्वारा जारी, केंद्र सरकार की एक एजेंसी द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, अब आता है अगला कुपोषण दर। हमारे छत्तीसगढ़ सरकार ने वर्ष दो हज़ार सोलह में वजन त्यौहार का आयोजन किया था, जिसमें विभिन्न आंगनवाड़ी केंद्रों में जीरो से छः वर्ष तक के बच्चों के स्वास्थ्य परीक्षण किया गया और इस स्वास्थ्य परीक्षण के बाद ये आंकड़ा सामने आया कि जो छत्तीसगढ़ में जो कुपोषण दर है वो आपका तीस दशमलव एक तीन परसेंट thirty point one three percent आपका छत्तीसगढ़ में कुपोषण दर है। ये कुपोषण दर के आंकड़े कब तक के हैं? दो हज़ार सोलह में, जब छत्तीसगढ़ सरकार ने वजन त्यौहार का आयोजन किया था। ये वजन त्यौहार आंगनबाड़ियों में आयोजित हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका खनिज। छत्तीसगढ़ राज्य में खनिजों के दोहन से लगभग सत्ताईस प्रतिशत हिस्सा खनिज राजस्व के रूप में प्राप्त होता है। यानी छत्तीसगढ़ को जो भी राजस्व आय होती है उसमें से लगभग सत्ताईस प्रतिशत आय उसे खनिज राजस्व से प्राप्त होती है। नेक्स्ट, वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में भारत में उत्पादित खनिज मूल्य में छत्तीसगढ़ का योगदान नौ दशमलव छह प्रतिशत था। यानी वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में भारत में लगभग दो लाख सैंतीस हज़ार करोड़ मूल्य का जो है आपका खनिज उत्पादित हुआ, जिसमें से बाईस हज़ार सात सौ तिरालीस करोड़ का जो करोड़ मूल्य का जो खनिज है उसे छत्तीसगढ़ से प्राप्त हुआ। ये दोनों आंकड़े इंपॉर्टेंट है। लास्ट ईयर ये वाला आंकड़ा व्यापम द्वारा पूछा गया था, जिसमें दो हज़ार पंद्रह सोलह का डाटा उसने पूछा था। तो ये दोनों आंकड़े को आप याद रखिएगा। खनिज का एक और आंकड़ा इधर दिया गया है, इसको इसे देखिए। वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में छत्तीसगढ़ में खनिजों से प्राप्त राजस्व आय चार हज़ार एक सौ चार हज़ार एक सौ इकचालीस करोड़ है। खनिज से जो राजस्व आय प्राप्त हुआ वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में वो है आपका चार हज़ार एक सौ इकचालीस करोड़। तो खनिज के ये तीन इंपॉर्टेंट डाटा है, इन तीन इंपॉर्टेंट डाटा को याद रखिए। अब अगला है टॉपिक नीतियों पर। सौर ऊर्जा नीति वर्ष दो हज़ार सत्रह से सत्ताईस, लास्ट ईयर का ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था जिसका जिसके बारे में इस बार के आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया है, तो इसे देखिए। सौर ऊर्जा नीति, कोई भी नीति जो हमारे राज्य में लागू होती है वो मैक्सिमम पाँच साल के लिए रहती है, लेकिन ये सौर ऊर्जा नीति है इसे दस साल की अवधि के लिए लागू किया गया है, वर्ष दो हज़ार सत्रह से लेकर के दो हज़ार सत्ताईस तक। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन इससे बनता है, पहली बार सौर ऊर्जा नीति राज्य में कब लागू की गई? तो पहली बार सौर ऊर्जा नीति राज्य में वर्ष दो हज़ार दो को लागू की गई थी। प्रारंभिक तौर पर इसे नवीनीकरण ऊर्जा नीति के रूप में लागू किया गया, लेकिन बाद में इसका नाम चेंज करके इसे सौर ऊर्जा नीति कर दिया गया। हाल ही में मतलब लास्ट ईयर इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह को ये दो हज़ार दो वाली सौर ऊर्जा नीति समाप्त हुई। उसके बाद एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह से ये नवीन सौर ऊर्जा नीति लागू की, की गई, जिसकी अवधि है आपका इकतीस मार्च दो हज़ार सत्ताईस तक। ठीक, अब इसमें क्या बातें कही गई है इस पे ध्यान दीजिएगा। दस किलोवाट तक के रूफटॉप सोलर प्लांट को ग्रिड कनेक्टिविटी प्रदान की जाएगी। मतलब दस किलोवाट तक का जो इसका सेटअप स्टेबलाइज कोई जो व्यक्ति करता है उसको ग्रिड कनेक्टिविटी, मतलब पोल में पोल के साथ जो इलेक्ट्रिक पोल आपके घरों के बाहर रहते हैं उससे और ये सोलर प्लांट दोनों को इन्वर्टर से कनेक्ट करके उसका कनेक्शन मीटर में दिया जाएगा। ग्रिड कनेक्टिविटी कुछ नया चीज़ नहीं है। इस सोलर प्लांट का जो दस किलोवाट तक का जो सोलर प्लांट का जो सेटअप है उसको आपको मीटर से जो कनेक्शन है तो उसके लिए जो फंड है वो आपको गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगा। तो दस किलोवाट तक के रूफटॉप सोलर प्लांट को ग्रिड कनेक्टिविटी की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। नेक्स्ट, इसकी अवधि कब से कब तक है? एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह से यह लागू है, यह रहेगा आपका इकतीस मार्च दो हज़ार सत्ताईस तक। ये थी आपकी सौर ऊर्जा नीति। नेक्स्ट है आपका पर्यटन। राज्य सरकार द्वारा पर्यटन राजस्व को बढ़ाने के लिए विभिन्न योजनाएं तथा विभिन्न पर्यटन स्थलों को फंड प्रोवाइड करके उस क्षेत्र के टूरिज्म को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो इसी क्रम में है आपका रमन जन पर्यटन योजना। रमन जन पर्यटन योजना को जानने से पहले आप एक केंद्र सरकार की एक महत्वपूर्ण योजना जिसे समझ लीजिए, ये भी एक इम्पॉर्टेंट है, इसके बारे में इसमें नहीं लिखा गया है लेकिन आपको बता रहा हूँ, उसे सुनिए ध्यान से। स्वदेश दर्शन योजना केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा वर्ष दो हज़ार पंद्रह में स्वदेश दर्शन योजना पारित किया गया, जिसमें संपूर्ण भारत से तेरह थीम, तेरह थीम बोलिए या तेरह परिपथ बोलिए, तेरह थीम, तेरह परिपथ या तेरह सर्किट को शामिल किया गया। वो सर्किट किस इस प्रकार है आपका हिमालय परिपथ, मरुस्थलीय परिपथ, जनजातीय परिपथ, इको परिपथ, रामायण परिपथ, कृष्ण परिपथ, बौद्ध परिपथ, ऐसे कुल तेरह परिपथों को शामिल किया गया है। इन तेरह थीम या तेरह परिपथों में तीन थीम ऐसे हैं जिसमें छत्तीसगढ़ के को शामिल किए जाने की संभावना है। एक है आपका इको परिपथ, दूसरा जनजातीय परिपथ और तीसरा बौद्ध परिपथ। शामिल किया गया नहीं है, शामिल किए जाने की संभावना है। हमारे राज्य सरकार द्वारा जितने भी जितने भी डॉक्यूमेंट है वो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय को भेज दिया गया है, लेकिन ये डिसीजन अभी पेंडिंग पर है। बौद्ध परिपथ जिसमें छत्तीसगढ़ के सिरपुर को शामिल किए जाने की संभावना है। जनजातीय परिपथ जिसमें छत्तीसगढ़ के सरगुजा संभाग तथा बस्तर संभाग को शामिल किए जाने की संभावना है। वैसे ही आपका इको परिपथ, इको परिपथ में आपका मैन पार्ट, आपका हसदेव बांगो डैम, ऐसे तीन चार तीन चार डैम है जिसे इको परिपथ में रखे जाने की संभावना है। ठीक है, तो इस तीन परिपथ मतलब बौद्ध परिपथ, इको परिपथ और जनजातीय परिपथ, स्वदेश पर्यटन योजना के इस तीन परिपथ में छत्तीसगढ़ को रखे जाने की संभावना है, रखा गया नहीं है। तो जो स्वदेश पर्यटन योजना है उसमें केंद्र सरकार आपको एक अफोर्डेबल प्राइस में रेलवे के माध्यम से या बस सेवा के माध्यम से आपको इन तेरह थीम, जो तेरह थीम में जो जो राज्य शामिल होंगे उसमें आपको भ्रमण करवाएगा और वो भी अपने पर्यटन राजस्व को बढ़ावा दे, दे, देने के लिए। उसी तरीके से उसका छोटा स्वरूप है आपका रमन जन पर्यटन योजना। रमन जन पर्यटन योजना पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जन्म जयंती के अवसर पर पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार सोलह को लागू किया गया। इसमें वातानुकूलित बस में छत्तीसगढ़ के अंदर जो छोटे छोटे परिपथ या छोटे छोटे पर्यटन स्थल का जो एक सर्किट बनाया गया है उसमें आपको ट्रैवल कराया जाएगा। जैसे है राम वन गमन पथ। राम वन गमन पथ में आपका एक दंडकारण्य सर्किट शामिल है, जिसमें शिवरी नारायण, राजिम और सिहावा, ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये है आपका रमन जन पर्यटन योजना, जो कि पर्यावरण राजस्व को बढ़ाने के लिए हमारे राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही एक योजना है। वैसे ही आपके फंड के माध्यम से कुछ पर्यटन स्थलों को डेवलप किया जा रहा है। कुछ पर्यटन स्थल के नाम जो उसके नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे चितावरी देवी मंदिर। ये जो चितावरी देवी मंदिर है ये है आपका सिमगा बलौदा बाजार में, जिसे गवर्नमेंट फंड करके उसे डेवलप कर रही है। तो ये अपने आप में एक प्रश्न बन सकता है कि चितावरी देवी मंदिर कहाँ है। चितावरी देवी मंदिर है आपका सिमगा बलौदा बाजार में। वैसे ये जूनी सरोवर, जूनी सरोवर है आपका ढंढनी ग्राम बेमेतरा में। सिद्धेश्वर मंदिर आप सभी को मालूम है पला, पलारी में है, बलौदा बाजार में, और कर्णेश्वर मंदिर सिहावा धमतरी में। तो इस तरह से आर्थिक सर्वेक्षण का आज का हमारा वीडियो यहीं समाप्त होता है। लास्ट टाइम हमने जो वीडियो डाला था करंट अफेयर्स के ऊपर, उसमें हमें एक कमेंट देखने के लिए मिला जिसमें ये पूछा गया कि ये करंट अफेयर किस मंथ का है। तो आप ये समझ लीजिए कि करंट अफेयर्स के जो आपको वीडियो मिलेंगे वो आपको किसी मंथ वाइज नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि जो भी वीडियो आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है उसमें जो प्रेजेंट में जो भी घटनाएं हो रही है वो तथा जनवरी से लेकर के मई तक में जो भी घटनाएं हुई हो चुकी है, इन सभी को कंपाइल करके आपको वीडियो में थोड़ा थोड़ा करके डाटा आपको दिया जाएगा। कोई मंथ वाइज ये चीज़ नहीं चलेंगे। हाँ, नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स आपको मंथली प्रोवाइड कराए जाएंगे, लेकिन जो छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स है आपको पार्ट वाइज प्रोवाइड कराया जाएगा। इस करंट अफेयर्स के ऊपर हो या अदर वीडियोस के आपको अलग से हम प्लेलिस्ट बना देंगे जिसमें जाकर के आप पूरे डाटा या पूरे के पूरे वीडियो आप देख सकते हैं। साथ ही साथ यदि आपको हमारे द्वारा बताए गए किसी भी टॉपिक हो या किसी भी वीडियो के किसी भी किसी भी जगह पे अगर यदि आपको कोई डाउट लगे तो आप उसे नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर पूछ सकते हैं। पिछले करंट अफेयर्स की वीडियो यदि आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में बता दिया गया है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।